मोटापा से लड़ना आजकल के fast food and busy lifestyle के जमारे में मुश्किली होता जा रहा है और बट्टी उमर के साथ आपके शरीर का metabolism ऐसे भी कम होने लगता है तो वजन को घटाना एक बहुत बड़ी समस्या हो जाती है अब सोचिए अगर ऐसे चलते आपके हाथ एक ऐसा नुस्का लग जाए जो आपको जट से वजन कम करने में सहायता करे तो तो दोस्तों शायद आज आपका बहुत लखी दिन है और आपके हाथ सच में नुस्का लग चुका है इस जादी नुसके से मोटी से मोटी चर्वी चत से पिगल जाती है तब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट्स पानने के लिए हमारी चानल आसकाई गूरु को सब्सक्राइब करना ना भूले दो चमच इस सीक्रेट इंग्रीडियन्ट को पानी में उबाले एंड अपनी चर्वी को पिगाल दे 20 दिन में आपको विजिबल फरक गैरंटी दिखना शुरू हो जाएगा थंटी के सीसन में वेट लॉस बड़ा है मुश्किल होता है तो ये सीक्रेट इंग्रीडियन्ट आपकी वेट लॉस में आपको बहुत फाइदा देगा तो ये सीक्रेट इंग्रीडियन्ट है अजवाइन जी हाँ दोस्तों बहुत ही आसानी से आपके किच्चन में पाए जाने वाली चीज अजवाइन दो चमच अजवाइन लीजे और कढ़ाई में लो फ्लेम पे रोस्ट कीजे आपको अजवाइन की हलकी भूने की खुश्बों आने लगेगी तो अब आप बस गैस बन कर लीजे अजवाइन को ज्यादा रोस्ट करके काला बिल्कुल ना करें फिर आप दो गलास पानी को एक बॉल में बॉल करने लखें पानी जैसे ही बॉल होना शुरू हो जाएं आपको रोस्ट की गए अजवाइन इसमें मिला देनी है अजवाइन पानी में बॉल होके पानी का कलर चेंच होने लगता है और जो दो ग्लास पानी था वो एक ग्लास पानी बॉil होके रह जाता है इसके बाद पानी को उबलना बंद करना है इस पानी को पीने लायक हलका थंडा करते और सुबा सुबा उठते ही खाली पेट पी ले इसमें फ्लेवर के लिए नीमू या शहर भी मिला सकते हैं अगर आप दायबिटिक है तो शहर ना मिला है इस नुस्के से आपका वेट लॉस तो होता ही है लेकिन आपकी पच्चन शक्ती सुधर जाती है आपको एसिडिटी प्रॉब्लम से भी राहत मिलती है और जिनको डायबिटीज है वो भी कंच्रोल में आ जाता है हाट प्रॉब्लम से भी बचाता है छोटे बच्चों को भी इसका थंडा पानी दे सकते हैं सुबा सुबा खाली बेट नहीं लेकिन खाना खाने के बाद इससे उनको सर्दी खासी की समय से नहीं रहेगी और जिनको अस्तमा की परेशानी है उनके लिए भी ये काफी फाइदमिंद है क्योंकि ये हमारे अंदर कफ से कंचेशन होने नहीं रेता तो स्लास लेने में दिक्कत नहीं होती है तो देखा दोस्तों ये वेट लॉस में का फाइदमिंद है ही लेकिन पार्चन शक्ती सुधारने में डियाबिटीस कंच्रोल में लाने के लिए हाट प्रॉब्लम से बच्चाने में अस्तमा के प्रॉब्लम को दूर रखने में बच्चों की सतनी खासी को दूर करने में कितना ज्यादा असरदार है इलाज एक और फाइदे अन्नेक तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही है अगर आपके पास भी ऐसे ही कुछ वेट लॉस या हेल से जुड़े कुछ असरदार तरकीबे हैं तो हमसे और हमारे व्यूवर से जरूर कमेंट सेक्शन में शेर करें आपको अगर हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें अगले वीडियो तक अलविदा दोस्तों नग्यों नग्यों नग्यों